एक दिन मैंने परछाई से पूछ ही लिया, क्यों चलते हो मेरे साथ? तो परछाई ने क्या सुंदर जवाब दिया, और कौन है तेरे साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आचार्य राम मिश्रा। आप सभी साथियों का हार्दिक हार्दिक दिल से स्वागत करता हूं अपने चैनल एस्ट्रो आरबी में। साथियों, आज का जो प्रोग्राम मैं आपके लिए लेकर के आया हूं बहुत खास होने वाला है धनु राशि के जातकों के लिए। और सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि 2023 दिसंबर माह जाने की स्थिति में और आने की स्थिति में जो है जनवरी माह 2024 आपके लिए कैसे रहेगा, आपका प्यार प्रेम, बिजनेस, कैरियर, सबसे बड़ी बात आपका स्वास्थ्य, संतान सुख, मैरिज लाइफ और पढ़ाई लिखाई, आपका फॉरेन ट्रिप। और लास्ट में आपको बताऊंगा विशेष उपाय कि आपको उपाय क्या करना है जिससे आप जो है हर तरीके की परेशानी से बच सकें। और इससे भी बड़ी बात यह है साथियों कि यदि आप अपने जीवन में अच्छाई लाना चाहते हैं, हर किसी के जीवन में सुख भी है दुख भी आता है, छोटा बड़ा, रात और दिन, हर चीज़ का जोड़ा है। यदि अभी आपको सुख की स्थिति है तो आने वाले समय में दुख भी आएगा, और अभी अगर दुख है तो श्योर है साथियों कि आने वाला जो जीवन है आपका वो सुखी भी होगा। और जब कष्टी जीवन है तो उसको सुखी बनाने के लिए क्या किया जाए, तो उसके लिए मैं आपको रेमेडी, छोटी छोटी रेमेडीज आपको बताऊंगा। और सबसे बड़ी बात साथियों, यदि आप मुझसे परामर्श लेना चाहते हैं तो चैनल पे फ्लैश हो रहे नंबर पर आप लोग जो है अपना डेट ऑफ बर्थ, जन्म टाइम, बर्थ प्लेस मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। और अपने घर के वास्तु के बारे में, अपनी ग्रहों के बारे में, आपको क्या रत्न लगेगा, आपको कौन सा रत्न सूट होता है, कितने रत्न का धारण करना चाहिए, कौन से दिन धारण करना चाहिए, और आपके वेट के अनुसार कितने रत्न का वो लगता है, तो इन सब चीज़ों के लिए आप लोग जो है परामर्श लेना ना भूलें साथियों, क्योंकि एक छोटी सी बात जो है हमें बहुत बड़ा सुख दे देती है और एक छोटी सी गलती हमें बहुत बड़ा कष्ट दे देती है। और इंसान तब पछताता है जब चिड़िया चुग गई खेत, यानी बाद में पछताने से कोई फायदा नहीं। इसलिए आप जो है वर्तमान में ही सजेशन लेकर के अपने बारे में, अपने जीवन को और अपने स्वास्थ्य को सही कर लें, ताकि आपको जो है बड़ा खर्चा, बड़ी परेशानी से बचना पड़े। जी हाँ साथियों, तो चलिए आगे जो है साथियों, जब जनवरी माह शुरू होगा तो आपके ग्रहों की स्थिति कुछ इस तरीके से रहेगी, यानी आपका क्या है, धनु लग्न है और धनु लग्न का जो राशि स्वामी है वो कौन है, देवगुरु बृहस्पति। और देवगुरु बृहस्पति की जो स्थिति है साथियों, आपकी जन्म कुंडली में पंचम भाव में देवगुरु बृहस्पति गोचर कर रहे हैं। वहीं सूर्य और मंगल आपके लग्न भाव में गोचर कर रहे हैं। स्वयं शनिदेव जो है तृतीय भाव में गोचर कर रहे हैं और राहु देव आपके फोर्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं और वहीं केतु देव आपके जो है दसम भाव में गोचर कर रहे हैं और बुध के साथ शुक्र जो है बारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं। तो साथियों, सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके स्वास्थ्य की। कैसा रहेगा आपका स्वास्थ्य? आपका जो जीवन है जब स्वस्थ है तो सब कुछ कर सकते हो, और जीवन अगर स्वस्थ नहीं, आपका शरीर अगर अच्छा नहीं, तो आपकी कमाई सब बेकार है। और आपका जीवन अगर स्वस्थ है तो आपकी कमाई, आपका रुपए पैसा, आपकी धन दौलत, आपकी रिश्तेदारी, आपका परिवार आपके लिए सब कुछ है। और स्वस्थ नहीं तो सब कुछ बेकार है। तो साथियों, सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके स्वास्थ्य की। ध्यानपूर्वक सुनिएगा, आप वीडियो को स्किप ना करें, क्योंकि बीच में छोटी-छोटी बातें ऐसी होती है जो आप सुनेंगे तो ही समझ में आएगा, और लास्ट में आप उपाय भी तभी आपके समझ में आएगा जब आप पूरी वीडियो सुनेंगे। तो साथियों, सबसे बड़ी बात खुशी हमें तब होगी आप जो है वीडियो को देख करके सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक जरूर करें और कमेंट में राधे राधे जरूर लिखें और अपने मन की जो भी क्वेरी हो उसको जरूर बताएं, ताकि हम मोटिवेट होते हैं साथियों कि आपके लिए क्या चीज़ें बेहतर हम बना सकते हैं, कैसे, किस तरीके से जो है आपको मोटिवेट किया जा सके, किस तरीके से आपके जीवन का जो कष्ट है उसको दूर किया जा सके और आपके जीवन की खुशियों को चौगुना कर दिया सके, जीवन की खुशियों को चौगुना कर दिया जा सके। तो सबसे पहले 2024 की आप सभी लोगों को अग्रणी हार्दिक हार्दिक बधाई। आप लोगों की जो भी डिजायर्स हो, जो भी कामना हो, वो जो है माता रानी पूरी करे। तो साथियों, आपका स्वास्थ्य जो है, बृहस्पति स्वास्थ्य के मालिक हैं आपके, तो आपका जो है बृहस्पति नौवीं दृष्टि से अपनी राशि को देख रहे हैं। सूर्य और मंगल भी फर्स्ट हाउस में हैं। आपके अंदर अग्रेशन और डोमिनेटिव नेचर, क्रोध पर कंट्रोल करके चलना है आपको, ताकि जो है आपका स्वास्थ्य सही रहे। चिंता से चतुराई घटे, दुख से घटे शरीर, पाप से उम्र घटे, कह गए दास कबीर। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ना है साथियों। तो कुल मिलाकर के आपका स्वास्थ्य जो है अच्छा रहेगा, लेकिन थोड़ा सा क्रोध से आपको बचना है, क्रोध पर कंट्रोल करना है। वहीं बात कर लेते हैं आपकी पढ़ाई की, यानी गुरु और मंगल का राशि परिवर्तन और एक दूसरे यानी एक दूसरे के घर में है, यानी पंचम भाव मेष की राशि है और लग्न भाव जो है देवगुरु बृहस्पति की राशि है और वहां पर मंगल हैं और गुरु मंगल की राशि में है, यानी दोनों में राशि परिवर्तन है।
तो राशि परिवर्तन जो है होने से आपकी जो स्थिति है पढ़ाई की वो बहुत अच्छी रहेगी और इस माह में आप एडमिशन ले सकते हैं, पढ़ाई के लिए सुंदर है। आप जो है विदेश गमन कर सकते हैं, आप जो है अपनी पढ़ाई के लिए बाहर भी जा सकते हैं और पढ़ाई में कोई भी सवाल है आपका, कुछ भी आप करना चाहते हैं, बेधड़क करिए, बेझिझक आगे बढ़िए, आप पढ़ाई से कोई रुकावट नहीं है साथियों, बहुत अच्छी स्थिति है। वहीं अब बात कर लेते हैं आपके प्रेम प्यार की, यानी पंचम भाव ही होता है साथियों आपके प्यार और प्रेम का, यानी जितनी फीलिंग आपके अंदर होगी उतनी ही फीलिंग आपके पार्टनर के अंदर भी होगी, यानी जो है अट्रैक्शन होगा। और जो जो व्यक्ति पहले से लव रिलेशन में है उनका बहुत सुंदर होने वाला है। ये माह बहुत ही अच्छा जाएगा, बहुत ही हंसी खुशी के साथ में आप जीवन यापन करेंगे। वहीं आगे जिन लोगों का प्यार प्रेम नहीं था वो लोग जो है प्यार प्रेम में बंधेंगे और उनका जो जीवन है बहुत अच्छा चलेगा। जिनका जो है बिछड़ो हो गया था, अलग हो गए थे, उनके भी एक होने की स्थिति है। तो कुल मिलाकर के प्यार प्रेम का क्षेत्र भी बहुत अच्छा है, अट्रैक्शन रहेगा और दोनों घूम फिर सकते हैं और बहुत अच्छी स्थिति में रहेंगे। वहीं अब बात कर लेते हैं साथियों मैरिज लाइफ की, तो यानी सप्तम भाव, और वो कहाँ है, बारहवें भाव में विराजमान है। तो आपका जो है जो मैरिज लाइफ है उसमें जो है सेवंथ के लॉर्ड बारहवें घर में आठ जनवरी को फर्स्ट हाउस में आएंगे और आठ से पहले परेशानी है उसके बाद अच्छा रहेगा, क्योंकि जैसे ही बुध देव जो है राशि परिवर्तन करेंगे, फर्स्ट हाउस में आ जाएंगे, फिर स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। और आठ के बाद मस्त लाइफ आपकी पाई गई है। आर्गुमेंट ना करें, एक दूसरे से जो है बहुत अच्छी तरीके से आप लोग यदि रहेंगे और मन में कोई वैचारिक मतभेद नहीं रखेंगे तो आपका जो मैरिज लाइफ है बहुत अच्छी चलेगी। और जिन भाइयों का बहनों का विवाह नहीं हो रहा था उनका विवाह भी होगा और विवाह के लिए भी कोई प्रॉब्लम नहीं पाई गई है। वहीं अब बात कर लेते हैं भाग्य भवन की, यानी भाग्य के मालिक सूर्यदेव जो है चौदह जनवरी को धन भाव में जाएंगे तो कोई भी बड़ा काम आपका भाग्य पूरा करवाए। Share market, stock market, business, investment, travel, कोई भी बड़ा कार्य आप कर सकते हैं। सूर्य बुध मंगल शनि की अच्छी स्थिति है और शुक्र बुध फर्स्ट हाउस में आएंगे। बुध आठ को और शुक्र अट्ठारह तारीख को जो है राशि परिवर्तन करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा पाया गया है और आपका जो है भाग्य भवन बहुत अच्छा रहेगा, बिजनेस आपकी बहुत अच्छी चलेगी, आगे बढ़ने के लिए आपका बहुत अच्छा है। कोई नया काम आपका होगा, धन का आगमन होगा और घर में कोई नया मेहमान भी आ सकता है, तो उसके लिए आपका बहुत अच्छा रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है साथियों। वहीं अब बात कर लेते हैं कैरियर की, तो कैरियर क्षेत्र में जो है बुध फर्स्ट हाउस में आने से एमएलसी कंपनी में आप जो है काम करते हैं तो आठ के बाद आपको फायदा होगा। मूड खराब रहेगा थोड़ा सा आपका, परंतु मूड सही रखें, आत्मविश्वास से आप भरे रहेंगे और साथ साथ में जो है स्मार्ट वर्क आपका अच्छा रहेगा, परिवर्तन रहेगा और आपको जो है आगे बढ़ने में कोई संशय भी नहीं रहेगा और आप अच्छे से आगे बढ़ेंगे और आपका करियर ग्रोथ करेगा। अब बात कर लेते हैं बिजनेस की, तो टेंथ लॉर्ड बुध व्यापार के लिए बहुत अच्छा है, बहुत शुभ रहेगा, बिजनेस आपका चकाचक चलेगा और जो है आगे बढ़ने में कोई संशय ही नहीं है। आपका व्यापार, आपका बिजनेस, आपकी खरीद फरोख्त, आपका शेयर मार्केट और अन्य चीज़ें आगे यानी पार्टनरशिप में भी करना चाहते हैं, बहुत अच्छा पैसा लगाना चाहते हैं, बहुत अच्छा। और यदि आप कोई बड़ा कार्य करना चाहते हैं तो बेधड़क करिए, कोई दिक्कत ही नहीं है, कहीं भी कोई ग्रहों की स्थिति कोई कष्टदायी नहीं है, यानी बहुत अच्छा है। वहीं अब बात कर लेते हैं साथियों कि आपका जो है जो शुभ भाग्यांक है 149 आपका शुभ भाग्यांक है और आपका जो शुभ रंग है वो है येलो कलर और साथ में व्हाइट कलर, ये आपका शुभ रंग है। और आपको जो शुभ रत्न क्या है आपका, आपका जो शुभ रत्न है मोती और पुखराज को जो है कॉल करके और डिसाइड करके आप लोग जरूर धारण करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और देवगुरु बृहस्पति की एक माला का जाप करें, हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करें और इसके साथ साथ में हनुमान जी को बूंदी का प्रसाद जरूर चढ़ाएं। तो साथियों, कैसी लगी आपको वीडियो? चैनल को लाइक करें, शेयर करें और बने रहिएगा हमारे साथ। राधे राधे, जय माता दी।